तो यह नॉर्मल सी वीडियो होगी छोटी सी लाइक एन एप्रिसियेशन पोस्ट जादा लंबी नहीं होने वाली या फिर हो भी सकती है फूनोस लेकिन इससे पहले कोई और बात कीजए मैं अपनी पिछली जो वीडियो है गेमिंग माउस के बारे में उस पे कुछ बात करना चाहूंगा क्यूंके वो एक अलग तरीके की मैंने वीडियो बनाई थी और उसकी भी रीजन मैं बताता हूँ लेकिन उससे पहले जरा कमेंट्स देखती हैं कि लोगों के कमेंट्स किया थे उस वीडियो के बारे में वेल येस 18 वाला भी होता है और इवन 20 बटन्स वाला भी होता है वेल इसके पीछे एक रीजन ये है कि मैं असल में अपनी साउंड प्रोफाइल जो है नो वो चेंज कर रहा हूँ अब मुझे सही तरा से समझ नहीं आरी कि मैं किस तरा बोलू जो जादा कमफर्टेबल हो क्योंकि लोग जो है वो कहते है कि जाधा एनरजी आने चाहिए लेकिन अगर मैं ज़्यादा एनरजी के साथ बात करने की कोशिश करूँ तो लोग कहते हैं कि ये नैचरल फील नहीं होता तो इसलिए मुझे लगता है कि थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि मैं एकसाइट भी हो जाता हूं जैसे और ऐसे भी तो आप टू बी ओनेस्ट मुझे नहीं समझा रही मैं किस तरह से किया करूँ लेकिन आप लोग मुझे बताएं कमेंट्स के अंदर के मुझे किस तरह बात करनी चाहिए ताके मैं वो आला फॉलो करूँ येस ये बात सही है कि टेक्स्ट ओरिंटेशन थोड़ी सी खराब थी क्योंकि जिदर मेरा हैंड था उसके नीचे टेक्स्ट आना था तो हैंड जो मेरा था वो सेंटर में नहीं था जिसकी वज़े से टेक्स्ट भी सेंटर में नहीं हो पा रहा था तो इसलिए मुझे जो है ना वो टेक्स्ट ओरिंटेशन थोड़ी से खराब करनी पड़ी थी तो ये वीडियो जो ती है, ये असल में एकस्परीमेज्टल वीडियो थी। जो लिए इसके बेचा आडया ये था किैमरा यूज किये बखैर आप वेडियो कैसे बना सकते हो। क्योंकि as मेरे पास कोई कैमरा भी नहीं है और दूसरा ये कि मैं एफोर्ड भी नहीं कर सकता तो इसलिए मैं ऐसा कोई वे डून रहा था कि जिससे at least presentable वीडियो बान सके now मुझे पता है कि काफी यूट्यूबर्स कहते हैं कि कैमरा होना जरूरी नहीं है ये चीज होनी जरूरी नहीं है वो चीज होनी जरूरी नहीं है तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ये डिपेंड करता है कि चैनल किस तरह का है और चैनल पर डिपेंड करता है कि उसको कैमरे की जरूरत है या नहीं है परसनली मुझे काफी मुश्किल पेश आती है लेकिन फिर अगर मैं कैमरा ले लूँ तो उससे आगे भी फिर मुझे चीज़े चाहिए होंगी जिसकी वज़े से मैं नहीं ले रहा फर एक्जेंपल अगर मैं कैमरा लूँगा तो मुझे एक वर्क स्पेस चाहिए होगा जो के अगे मेरे पास नहीं है उसके बाद मुझे लाइटिंग कंडिशन्स चाहिए होगी और एस यूशल वो भी नहीं है तो आईम टेस्टिंग के किस तरह जो है मैं 1000 सबस्क्राइबर्स तक कोई ऐसा काम निकालूं के जिससे आप लोग भी इंटरेस्ट हों और मुझे भी करने में मज़ा है अफकोर्स यह वाला जो मैथर्ड है इसके अदर एडिटिंग काफी जादा करनी पड़ती है लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता ही है तो इसलिए जितना मेरे से हो सका मैं उतना करने की कोशिश करूँगा अफटर आल जो मेरे परसनल फेवरेट यूट्यूबर्स हैं उन सारों की भी कहानी इस तरह की है और एक सेमपल लाइनस जानी कोई ले लो मुझे अभी भी याद है जब मैंने लाइनस की वीडियो देखना स्टार्ट की थी तो तब उसने एक वीडियो के अंदर बताया था कि वो एनसी आइक्स का असल में सेल्स रिप्रिजेंटेटिव था और उन्होंने लाइनस को कहा था कि आप वीडियो बनाना स्टार्ट करो और उन वीडियो के दर्मयान में उसने काफी चीज़ें बताई थी कि मुझे काफी चीज़ें मुश्किल लगी थी उसके पास अपना कैमरा नहीं था उसने फिर अपनी पॉकिट मनी जमा की थी एक न्यू कैमरा के लिए और पिर जब उसने अपना चैनल बनाया तो उसके बाद NCIX असल में बैंक्रप्ट हो गया था जिसको इसने फिर खरीद लिया था सबसे मज़े की जो बात मुझे लाइनस के लगती है वो ये है कि उसके पास कोई डिग्री नहीं है वो सेल्फ एजुकेटेड है जिसकी वज़ा से वो बेस्ट प्राइम एग्जेंपल है इसके लावा सबसे फेमस यूट्यूबर को ले लो फ्यूडी पाए उसकी भी यही सेम कहानी है जब उसने यूनिवरसिटी की डिग्री स्टार्ट की थी तो वो हॉर्ट डॉक का स्टेंड लगाता था और उसके बाद उसने यूट्यूबिंग जब स्टार्ट की थी तो उसने यूनिवरसिटी चोड़ दी थी तो इसलिए जो है मेनत तो करनी ही पड़ती है हर चीज के उपर लेकिन मसला यह है कि कभी कभी बंदा डिप्रेस हो जाता है या डिसकरिज हो जाता है क्योंकि उसके साथ के स्टार्ट होने वाले जो यूट्यूबरस है वो 1,000 या 2,000 सब्सक्राइबर पे पहुंचे होते हैं जबकि आप जो हैं वो वहां के वहां ही बैठे होते हैं जिस्ट विकॉज दे हैव बैटर एक्विप्मेंट या उनके पास बैटर फिसिलिटी है तो उससे बंदा लेट डाउन होता रहता है बट यूनो वट बंदा ऐसे ही सीखता है इसी नेगिटिव एनरजी को अगर हम यूज करें अपने पैशन को आगे इंक्रीज करने के लिए तो ये नेगिटिव एनरजी एक पॉजिटिव एनरजी के अंदर कनवर्ट हो सकता है इस बात का मतलब ये है कि ये जो negative energy है ये आपको fuel up कर सकता है आपके passion को until you finally succeed ओके enough depression हो गई इसके लवा मैंने बात करनी थी giveaway के बारे में असल पर मैंने 100 subscriber पर giveaway रखना था लेकिन दर्मियान में ये lockdown वाला scenario आगया पुरा जिसकी वज़ा से मैं नहीं कर पाया लेकिन अब मैं सोच रहा हूँ के 200 पर करूँ या ना करूँ या 300 तक इंतजार करें well what you say do tell me in the comments तो आज के लिए इतना ही and again thank you to all of you who contributed towards this channel this is honeyx, happy Ramadan